Hello friends, welcome to my YouTube channel. बच्चों के बिस्तर गीला करने की आदत को ठीक करने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल नुस्खा शेयर कर रही हूँ, जिसे आप आसानी से बच्चों को बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा दिला सकते हैं। वो भी आपको बहुत ही सिंपल और इजी तरीका अपनाना है, जिससे आपको अपनाने में बहुत ही आसानी हो और बच्चे इसे आसानी से ले सके। इसलिए मैं आज आपके साथ बहुत ही इजी और आसान तरीका लेकर आई हूँ। अक्सर बच्चे बिस्तर गीला कर देते हैं और हमें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ख़ास करके माँ को जब बच्चे बिस्तर गीला कर देते हैं तो काफ़ी परेशानी होती है और बच्चों को भी काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यदि बच्चे लगातार बिस्तर गीला करते रहे, यदि तीन साल से बड़े बच्चे हैं और वो बच्चे लगातार बिस्तर गीला करते रहें तो उन्हें कई संक्रमण जैसे बीमारियां होने की संभावना हो जाती है। तो इससे पहले हमें कुछ ऐसा नुस्खा ट्राई करना चाहिए जिससे बच्चे को घरेलू उपाय से बच्चों को बिस्तर गीला करने की आदत छूट जाए और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट बच्चों पर ना पड़े। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करती हूँ। यहाँ पे आपको लेना है दूध। दूध कैल्शियम से भरपूर होता है, हम सभी जानते हैं, और बच्चे आसानी से दूध पी बच्चे आसानी से दूध पी भी लेंगे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है जो है काला तिल। काला तिल मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगी। जिस तिल को हम गुड़ और तिल मिलाकर लड्डू बनाते हैं खाने के लिए, वही है यह काला तिल। आप किसी भी शॉप पे मार्केट में जाओगे तो आपको आसानी से यह काला तिल मिल जाएगा। एक काला जीरा होता है, हमें वो नहीं लेना है क्योंकि हमें यहाँ पे लेना है काला तिल। इस तरीके से जो आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरीके से आप ले लेंगे काला तिल। एक चम्मच के बराबर में लेना है काला तिल, हमें ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि दूध हमने एक गिलास ही लिया है। उसके बाद जो हम इसमें ऐड करेंगे वह है खजूर। चार से पाँच खजूर आपको ऐड करना है। जो मार्केट में आसानी से आपको इस तरीके की खजूर मिल जाती है, गीला वाली खजूर है ये, तो आप इस तरीके से गीला वाली खजूर ले लें और चार से पाँच ही हमें लेना है क्योंकि बच्चे के बिस्तर गीला करने की आदत को छुड़ाना है तो उसमें खजूर का बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि खजूर काफ़ी गर्म अच्छा होता है बच्चों के सेहत के लिए, माइंड के लिए। और यदि आप बच्चों को रेगुलर देते हैं तो यकीन मानिए बच्चे बिस्तर गीला करने की आदत बिल्कुल छोड़ देते हैं। तो इस तरीके से आपको लेना है चार से पाँच खजूर। मार्केट में आसानी से खजूर मिल जाएगी क्योंकि ये जो गीली वाली खजूर होती है ना, वो आसानी से दूध में मैट हो जाएगा, तो इसलिए आप गीली वाली खजूर ही लें। चार से पाँच लेना है और गुठली को हटा देना है, इसको बारीक कट कर ले और दूध में डाल दें। एक चम्मच लेना है आपको तिल, उसके बाद चार से पाँच खजूर। उसके बाद क्योंकि खजूर तो गीला वाला है तो आ, मीठा ही रहता है, बट यदि आप डालना चाहते हैं तो गुड़ भी उसमें ऐड कर सकते हैं और मीठा बढ़ाने के लिए। ऐसे भी बच्चों को गुड़ तो काफ़ी पसंद होता है, तो आप इस तरीके से गुड़ भी ऐड कर सकते हैं।
उसके बाद इन तीनों को अच्छी तरीके से आपको मीडियम फ्लेम पे गैस पे पकाना है। जब दूध आधा ग्लास के बराबर में पककर हो जाएगा तो इस तरीके से बच्चों को आपको पीने को देना है। रात में सोने से पहले बच्चों को दे पीने के लिए। यदि आप एक ही दिन फर्स्ट ही दिन देंगे तो आपको देखेंगे बच्चों को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और धीरे धीरे बच्चे बस बिस्तर गीला करने की आदत बिल्कुल छोड़ देगा। तो इस तरीके से आप बच्चों को दें और बच्चों को बिस्तर गीला करने की आदत से छुटकारा दिलाएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल सके। नमस्कार, मिलती हूँ अगले न्यू वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।